सेलिब्रेशन चल रही है अभी भी। national conference की बात करें, ओवरवेलमिंग है जो वर्डिक्ट आया है लोगों की तरफ से। सीधा ऐसा लग रहा है कि कश्मीर के लोगों ने खासकर एक ही झोली में जो है वोट डाला है, वो है national conference की। हमारे साथ umar abdullah है। सर, आप बहुत बिजी हम समझते हैं, लेकिन बस दो तीन सवाल आपसे पूछेंगे। पहला सवाल ये कि अभी कांग्रेस और आपका जो पावर शेयरिंग है ऑलमोस्ट सेटल्ड है, लेकिन तीन सौ सत्तर को लेके काफी ज्यादा बात हो रही है। आपने ये भी कहा था कि पहले ही दिन जो असेंबली सेशन होगा हम रेजोल्यूशन पास करेंगे। आज हम देख रहे हैं कि शायद कहीं ना कहीं आप समझ रहे हैं जो पावर शेयरिंग आसान नहीं होगी और आपकी तरफ से कॉर्डियल जेस्चर है आप सेंटर को। जी
कॉर्डियल जेस्चर की बात वो अपनी जगह, हमने रेजोल्यूशन में क्या कहा?
जी जी जी
हमने ये कहा कि जम्मू कश्मीर के असेंबली के तरफ से ये बात आनी चाहिए कि जम्मू कश्मीर के लोगों ने पाँच अगस्त दो हज़ार उन्नीस के फैसले को तस्लीम नहीं किया है।
जी
वो तो आपको इलेक्शन के नतीजों से पता ही चला ना, कहाँ तस्लीम किया। अगर तस्लीम किया होता तो आज बीजेपी की हुकूमत होती। तो हम कौन सी ऐसी बात कर रहे हैं जो जम्मू कश्मीर के वोटरों ने नहीं की? मैंने ये नहीं कहा कि हम रेजोल्यूशन में तीन सौ सत्तर को वापस लाने की बात करेंगे, वो तो हमारी लंबी लड़ाई है, वो तो फारूक साहब ने कहा है इसमें कई साल लग सकते हैं। लेकिन मैंने पहले दिन से आपसे कहा कि अगर जम्मू कश्मीर के असेंबली को रेजोल्यूशन पास करना चाहिए, वो ये कहना चाहिए कि जम्मू कश्मीर के लोग पाँच अगस्त के दो हज़ार उन्नीस के फैसले में उनको शामिल नहीं किया गया था, उनकी राय हासिल नहीं की गई थी और वो उस फैसले के साथ नहीं है, तभी तो ये नतीजे आए।
जी सर, आ, बात बहुत ज्यादा हो रही है कि अब जब सरकार बनेगी तो आपकी जो है चैलेंजेस बढ़ जाएंगे, क्योंकि एक डिफरेंट मॉडल है। आप जब चीफ मिनिस्टर थे उस वक्त स्टेट थी, आज बहुत पावर शेयरिंग में इश्यूज हैं। सेंटर ने पहले ही री, जो रीऑर्गेनाइजेशन है उसमें एल जी को कुछ इंपॉर्टेंट चीजें दी हैं जिसमें होम और वो सारे डिसीजंस है, तो उसको लेके आपकी भी एप्रीहेंशन थी जब आपने सबसे पहले कहा कि भाई इसमें पावर्स नहीं है, तो आप कैसे आप इसको जो है टैकल करेंगे?
हम पहले दिन से कहते आए हैं ये वो असेंबली नहीं है जो असेंबली हम चाहते हैं, ये वो असेंबली नहीं है जिस असेंबली का हम हक रखते हैं, लेकिन उस असेंबली तक पहुंचने के लिए ये असेंबली एक अहम कदम है। बार बार वज़ीर आज़म साहब ने, गृह मंत्री साहब ने, बाकी जो अन्य बड़े बड़े मंत्री हैं दिल्ली में, उन्होंने कहा है कि जम्मू कश्मीर को रियासत का दर्जा वापस मिलेगा। हम अब उम्मीद लगाए बैठे हैं कि कहीं ना कहीं तो जम्मू कश्मीर के लोगों को एक शाबाशी मिलनी चाहिए, एक इनाम मिलना चाहिए, उनका मतलब उनकी उनकी हौसला अफजाई होनी चाहिए। जम्मू कश्मीर के लोगों ने बढ़ चढ़ के इलेक्शन में हिस्सा लिया, बढ़ चढ़ के अपने वोट का इस्तेमाल किया, बढ़ चढ़ के अपने उम्मीदवार कामयाब किए। अब क्या उनको रियासत का भी हक नहीं मिलता? अब चलिए आप छोड़ दीजिए, फिलहाल हम बाकी मुद्दों पर बात नहीं करेंगे। रियासत का जो मुद्दा है उस पर इनकार कौन कर रहा है? कोई ऐसी पार्टी है जो ये कहती है कि जम्मू कश्मीर को रियासत नहीं मिलनी चाहिए? हर कोई कहता है कि जम्मू कश्मीर को रियासत का दर्जा मिलना चाहिए, दे दीजिए। जम्मू कश्मीर के वोटरों को कम से कम ये तो लगे ना कि उनके वोटर, उनके वोट जो हैं उनको मरकज़ की हुकूमत ने उनको कबूल किया है और उनकी सराहना की है।
लास्ट सवाल सर, आ, सब लोग जानते हैं कि जो आपके तरफ जो वोट आया, एक गुस्सा है लोगों का बीजेपी की तरफ, जो आयरन हैंड हैंड अप्रोच था, ठीक है हालात ठीक हुए और स्टोन पेल्टिंग कम है, टेरर रिलेटेड इंसिडेंट्स कम है, लेकिन जो फॉल आउट था आम इंसान को भी देखना पड़ा, वेरिफिकेशंस हो, सी I D verification tough हो गई, कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी पनिशमेंट की बात आई। तो आज जब आप सी एम बनेंगे और जो एक लॉ एंड ऑर्डर का इश्यू और ये चीजें डायरेक्टली एल जी डील करेंगे, क्या आप इसको लेके कहीं ना कहीं प्रेस करेंगे? You will put your foot down?
अब आप हम पे छोड़ दीजिए ना। आप अभी तो हमने मतलब अलायंस ने कमांड संभाला भी नहीं और आप पहले से ही ये देखने की कोशिश कर रहे हैं कि कहाँ पे झगड़े हो सकते हैं या नहीं हो सकते हैं।
जी
हमारी कोशिश रहेगी कि एल जी साहब के साथ हम मिल के यहाँ के लोगों को एक राहत की सांस लेने का एक मौका दें। यहाँ वोटों से तो आपको पता ही चला, और ये आप सिर्फ आम वोटों की क्या बात कर रहे हैं, आप जो मीडिया वाले हैं आप ले लिए कौन सा आसान था ये पिछले पाँच छः साल, आप लोगों को भी खुली छूट नहीं दी गई यहाँ रिपोर्ट करने की। तो हम तो चाहेंगे, और मैं जानता हूँ ये कहते हुए मैं अपने लिए एक मुसीबत पैदा कर रहा हूँ, कल को हुकूमत आएगी आप लोग लताड़ोगे, जो आप लोग एल जी के साथ नहीं कर सके वो आप हमारे साथ करोगे, आप हमारी मुखालफत करोगे, हमारे जो गलतियां हैं उनको उभारोगे। लेकिन अच्छी बात है, जमहूरियत में ये होना चाहिए। अभी तक तो जम्मू कश्मीर में दो हज़ार अठारह के बाद जमहूरियत रही नहीं, अब जमहूरियत है और इस जमहूरियत का एल जी साहब को भी आ, मतलब उसको नज़र में रख के अपना तरीका जो है उसको उस हिसाब से बदलना होगा, हमें भी उस हिसाब से चलना होगा।
बहुत बहुत शुक्रिया sir, thank you so much. तो ये थे उमर अब्दुल्ला और साफ तौर पे जो एक बात हो रही है कि कहीं ना कहीं टोन डाउन हुए हैं उमर अब्दुल्ला। तीन सौ सत्तर को लेके जो पहले ये बात हो रही थी कि पहले ही दिन असेंबली का सेशन होगा और उसमें एक रेजोल्यूशन पास होगा कि जो तीन सौ सत्तर है वो वापस लाने की बात होगी, लेकिन इस पे अगर कांग्रेस और एन सी की बात करें, कांग्रेस स्टेटहुड पे रुक जाती है, national conference तीन सौ सत्तर की बात करती है, लेकिन अब कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि एक कॉर्डियल जेस्चर है, एक एक पॉजिटिव जो है मैसेज है उमर अब्दुल्ला की तरफ से, न सिर्फ एल जी की तरफ बट न्यू दिल्ली की तरफ भी कि मिलके काम करना है, क्योंकि पावर शेयरिंग का जो एक मेथड है आसान नहीं होगा, खासकर एक नई इलेक्टेड गवर्नमेंट के लिए, तो मिलके काम करना है। अब देखना यह है कि आगे इसमें जो है कैसे चलते हैं और खासकर जब असेंबली का सेशन होगा तो जो तीन सौ सत्तर की बात है, जो रेजोल्यूशन की बात है, उस पर दोनों अलायंस पार्टनर कैसे चलते हैं, क्योंकि कांग्रेस तीन सौ सत्तर कांग्रेस जो है स्टेटहुड पे रुकी हुई है और national conference जो अभी भी तीन सौ सत्तर को लेके जो है बात कर रही है। कैमरा पर्सन तारिक लोन के साथ मीर फरीद, श्रीनगर, आज तक।